ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਵਲ ਵਾਲੀਆ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਕਨਸੈਪਟ ਬਾਰੇ ਕੀ ਰਾਏ ਹੈ ਔਰ ਉਹੀ ਰਾਏ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕਪ੍ਰਿਯਤਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਮੂਵੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਦੀ Admitted, Admitted ਮੂਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਫ Mumbai International Film Festival ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਸਟ Documentary 60 ਮਿੰਟਸ ਅਬਵ ਇਸ ਬੈਸਟ Documentary ਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਉਸੇ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਮੌਜੂਦ ਨੇ Ojaswwee Sharma ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ। कुछ आप मुझे आप बताएं अपने अपना आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ, कैसे आपने इस टॉपिक के बारे में में आपने चाहा कि हम इस मूवी इस टॉपिक के ऊपर मूवी बनाते हैं, क्योंकि ये टॉपिक अपने आप में बहुत सेंसिटिव टॉपिक है एंड uh, हम ये हमारी सोसाइटी की एक अच्छाई और बुराई दोनों ही है कि हम जिस काम में थोड़ा सा सेंसिटिविटी है उसको करने से थोड़ा डरते हैं।
जी।
तो ये कॉन्सेप्ट आपके माइंड में कैसे आया कि मुझे इस कॉन्सेप्ट के ऊपर मूवी बनानी है?
जी। जी, जितनी जितनी Admitted एक ट्रांसजेंडर धनंजय जी की बायोग्राफी है, उसके साथ साथ ये एक फ़िल्म ह्यूमन राइट्स और एजुकेशन का एक बहुत बड़ा पहलू लेके आती है, क्योंकि हर जेंडर के साथ राइट्स हैं।
एग्जैक्टली।
जी, तो अगर आप एक जेंडर सुप्रीम कोर्ट लेजिटिमेट कर देते हैं 2014 की नालसा जजमेंट के बाद, जिसमें वो कहते हैं कि third gender is now recognised, तो अब जेंडर रिकॉग्नाइज हो गया है, बट उस जेंडर को एक्सेप्ट करने वाले कितने हैं?
जी।
अब उसके बाद रिकग्निशन आ गई है, बट एक्सेप्टेंस आई कि नहीं आई।
हाँ हाँ। जी।
फिर एक्सेप्टेंस के बाद जब आप एक जेंडर को एक्सेप्ट कर लेते हैं, आप डिक्लेयर कर देते हैं कि now I am this gender, तो उसके बाद उस जेंडर के साथ साथ अब आप एडमिशन लेंगे, उस जेंडर के साथ साथ अब आप जॉब करेंगे, और आप बाकी अपनी सारी ज़िंदगी एक आम सर्वश्रेष्ठ भारतीय नागरिक की तरह आप जिएंगे।
जी।
लेकिन क्या आपको राइट्स मिल रहे हैं समाज की ओर से?
जी। जी।
ये फिल्म उसके ऊपर है।
उसके ऊपर है।
जी।
सर, मैं आपसे पूछूंगी, मैम ने कहा कि हमने अब सोच बदल दी है, तो ये सोच बदलने के पीछे आपका भी एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा रहे हो आप भी, तो आपका क्या ये थॉट प्रोसेस रहा कि मैं जब ये मूवी बनाऊं तो मैं दुनिया को क्या मैसेज डिलीवर करूं?
जी। I think जिस समाज में हम बढ़ने का की चेष्टा चेष्टा करते हैं वो ये है कि इक्वल वर्ल्ड, इक्वल वर्ल्ड है, सब बराबर हैं और सबको सामान्य अधिकार मिले हुए हैं, बस उन्हें उन्हें अवेल करना है।
हम्म,
तो कुछ लोगों को पता ही नहीं होता कि उनके पास ये राइट्स हैं या कहीं पे उनके राइट्स वायलेट हो रहे हैं। जैसे कि हम में से कोई नहीं सोचता कि आ, हम जाके दस साल की उम्र में स्कूल में एडमिशन लेंगे। अब एक नॉर्म है कि चार साल का हो गया बच्चा स्कूल में जाना चाहिए, कि स्कूल की एक इनटेक एज होती है।
एग्जैक्टली।
अब एक जेंडर है, जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको लीगली एस्टेब्लिश कर दिया है कि ये हैं।
हम्म।
नाउ अब जब कोई बच्चे उस सेम जेंडर में ग्रो अप होंगे, आप फ्यूचर का सोचें कि उन्हें वो आपके साथ जॉब भी करेंगे, वो आपके साथ पढ़ेंगे, वो हमारी तरह फिल्में भी बनाएंगे, वो हमारी तरह सेम यूनिवर्सिटी में मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम भी करेंगे, वो कल को गवर्नमेंट में फॉर्म होंगे। तो अगर ये सिस्टम है टॉप टू डाउन फ्लो करेगा।
एग्जैक्टली।
अभी जब हमारी सबसे पहली चीज़ थी कि क्या हम लोगों को इस फिल्म से डराएं कि लोगों को इंस्पायर करें। The first thing, अगर आ- किसी चीज़ में लोगों को इंस्पिरेशन नहीं मिलेगी, पहले तो वो अवेयर हुए, फिर वो एक जर्नी से इंस्पायर हुए, तो ये इंस्पिरेशन को लेके हम आगे बढ़ते हैं जब इस फिल्म में, तो हम ये देखते हैं कि लोग अब जुड़ रहे हैं और वो समझ पा रहे हैं कि there exist a gender called transgender which is legal and they have the right to study, they have the right to do jobs, और उनको फॉरेन गवर्नमेंट्स भी रिकग्नाइज़ करती हैं, उनको इंडियन गवर्नमेंट्स भी रिकग्नाइज़ करती हैं और उनको समाज भी रिकग्नाइज़ करता है।
exactly. hmm. hmm, legal.
तो
सो, हमारी मूवी की भी बेसिकली एक इंस्पिरेशनल मूवी भी है, मैं कह सकती हूँ, अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा।
जी।
तक रूल पास हो चुका था।
में नहीं।
तो, तो then she became the first transgender student, क्योंकि फिर एडमिशन फॉर्म पे the T column had come and and yes.
First transgender student of T column was there and she got the recognized. Sir, जब आपने मूवी बनाई, अब आफ्टर दी मूवी क्या आपको फीडबैक आ रहा है लोगों का?
जी। जी। बहुत अच्छा आ रहा है actually, various parts of the world film चल रही है। इंडिया में इतनी जगह, मुंबई में, जयपुर में, लखनऊ में, इतनी जगह फिल्म की स्क्रीनिंग रही है। दिल्ली में अमेरिकन सेंटर में, एम्बेसी में भी स्क्रीनिंग रही है, कनाडा के हाई कमीशन में भी फिल्म की स्क्रीनिंग रही है। तो लोगों ने फर्स्ट टाइम ट्रांसजेंडर्स को मतलब एक देश कैसे देखता है, मतलब जैसे कि मेन स्ट्रीम फिल्मों में दिखाया जाता है कि दे विल कम, डांस, तालियां मारेंगे और चले जाएंगे और क्राइम करेंगे या कि, किसी किडनैपिंग में इन्वॉल्व होंगे। बट उन्होंने रियलाइज़ किया कि the show of the story is very different here in the film. इसमें आप देखें कि पूरी फिल्म में, जो कि मुंबई इंटरनेशनल Film Festival जो हाल ही में हुआ है, जब स्क्रीनिंग से लोग बाहर निकले कह रहे हैं हमने पहली फिल्म देखी जिसमें एक ताली नहीं है, मतलब पूरी फिल्म में ट्रांसजेंडर्स ताली नहीं बजा रहे हैं बल्कि दर्शक ताली बजा रहे हैं।
एब्सोल्युटली। एग्जैक्टली। एग्जैक्टली।
जी, और education is at the root. ये फिल्म एजुकेशन पे एंकर्ड है कि uh, कोई फिल्म इनके मैरिज लाइफ्स, इनके रिप्रोडक्शन वो नहीं, क्योंकि education is at the root of everything.
बिल्कुल।
Education होगी तो जॉब्स होंगी, जॉब्स होंगी तो एम्पावरमेंट होगी, एम्पावरमेंट होगी तो क्राइम नहीं होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर एक ट्रांसजेंडर के पास जॉब होगी तो वो सेक्स वर्क में क्यों जाएगा? अगर मेरे पास जॉब है, मेरे पास सैलरी है, I can pay my rent, I can feed my family, I can take care of my family and I can find a partner, I can live with a partner.
बिल्कुल, बिल्कुल। hmm. hmm, hmm.
मुझे लग रहा है एक जजमेंट बची है जो वो यही कहती है कि आई थिंक मैरिजेस पे वर्क करना चाहिए, क्योंकि Marriage and children adoption के ऊपर इनके ज़्यादा काम करना चाहिए, क्योंकि अगर I think that should be the legalization.
हम्म। exactly.
But response बहुत पॉजिटिव रहा है और जहाँ तक कि दीदी ने बताया कि यूनिवर्सिटी में टीचर्स, अगर आप फिल्म देखेंगे तो इवन वाइस चांसलर से लेके सारे लोग are there part of the film and talking about the change that has come.
Yes. Okay, okay, वाह! हाँ जी।
So Admitted is a film that is a change, एक चेंज है।
change
हम रोज़ जाते हैं, अगर आप जाएं ट्रांसजेंडर वॉशरूम का केस है पूरी फिल्म के अंदर, पूरे चाइल्डहुड में एजुकेशन स्ट्रगल से लेके डबल पोस्ट ग्रेजुएशन तक एजुकेशन स्ट्रगल को कवर किया है।
दिखाते हैं। अ, सर ये तो था इस ADMITTED के बारे में, आपके और भी अपकमिंग प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं रहे हैं।
जी। जी।
सो आप इसी टॉपिक के ऊपर कंसंट्रेट करोगे, ऐसी और पिक्चरें लेकर आना चाहोगे डिफरेंट नज़रिए से भी भी या कुछ और तरीके से सोसाइटी को डिलीवर करोगे?
जी। दोनों हैं, दोनों हैं। अम, आने वाला एक प्रोजेक्ट अगेन इंक्लूजन के ऊपर है। हम इसको इंक्लूजन कहते हैं कि सारे जेंडर्स इक्वल एग्जिस्ट कर रहे हैं, एक उसके ऊपर एक स्टोरी है, आवाज़ की स्टोरी है। और आने वाले टाइम में एक फ़िल्म मैं कर रहा हूँ जिसमें अ, बच्चों को लेके और राइट टू प्रिवेसी को लेके, क्योंकि आज की डेट में बहुत मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल हो रहे हैं और मेरी स्टोरीज़ में सारे जेंडर्स इंक्लूसिव रहते हैं। तो the whole idea of this concept is inclusion in story telling लेके आना।
एग्ज़ैक्टली। इंक्लूजन।
ज़रूरी नहीं कि एक ट्रांसजेंडर के ऊपर स्टोरी करनी है, बट ट्रांसजेंडर आपकी स्टोरी का पार्ट है।
बिल्कुल।
वो एक, हाँ, जैसे एक, एक, एक मेल एक्टर होते हैं, एक फीमेल एक्टर होते हैं, एक ट्रांसजेंडर एक्टर भी होते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो आप उन सबको एक स्टोरी का पार्ट ही बना दीजिए, ताकि लोग जब एक नॉर्मल बिहेवियर को आपकी फिल्म में अंडरस्टैंड करेंगे तो वो रियलाइज़ करेंगे कि सब इक्वल हैं।
हुँ। जी।
एटलीस्ट फिल्म में हम एक जिस, अ, बराबर वाले समाज की उपेक्षा करते हैं वो हम एक फिल्म के थ्रू तो दिखा ही सकते हैं।
बात कर रहे हैं। हुँ। बिल्कुल।
रियलिटी में तो जैसा भी है, क्योंकि फिल्मों से लोग देखिए प्रभावित तो होते हैं।
हुँ। बिल्कुल होते हैं।
हम भी अपने जब ब-, बढ़ते दिनों में फिल्मों से बहुत प्रभावित हुए और बढ़ते बढ़ते हम लेके आए। और ये है कि जो भी फिल्म है जैसे ADMITTED है, ये हमने फ्री ऑफ कॉस्ट, अ, लोगों को दिखाई और ये मेरा प्रण भी था कि एटलीस्ट लोग इससे सीखें, इसके ऊपर कोई रोक ना हो इस फिल्म को देखने के लिए। तो वी मेड श्योर उसके लिए भी हमने स्टैंड लिया और लोगों को दिखाया कि ये फिल्म आप फ्री में आप ऑनलाइन देख सकते हैं इस फिल्म को।